Hey guys, अभी PlayStation 5 के official video और डिजाइन हमारे सामने आज चुका है तो जैसे कि आप देख सकते हैं, एकदम cool design इस बार आपको PS5 में मिल जाएगा यानि कि यहाँ पर आपको एकदम futuristic design देखने को मिल जाएगा PS5 में और उसे के साथ इसके design की बात करें, तो आप देख सकते हैं कि दोनों तरब आपको white texture देखने को मिलेगा और बीच में आपको black glossy finish देखने को मिल जाता है, यानि कि जो main module है यह आपको black color में देखने को मिल जाता है और उसे के surrounding आपको white texture देखने को मिल जाएगा और जो सबसे special चीज इसको बना देता है कि यहाँ पर आपको blue light देखने को मिलेगा यानि कि इसके surrounding में आपको अंदर में blue light effect देखने को मिल जाएगा जिसके वैसे ही और भी ज़्यादा premium देखने को मिलता है तो इस बार मुझे PlayStation 5 का design बहुत ही ज़्यादा cool लगा और सायद आपको भी लगा होगा क्योंकि अगर आप पिछले साल के PlayStation 4 के साथ इसको compare करें तो बहुत ही ज़्यादा huge difference आपको देखने को मिल जाएगा फ्रेंट में ही और हाँ यहाँ पर किसी ने ये भी मजा किया है कि एक router के दोनों साइट white paper चीप करके वही same feeling देने का कोसिस किया है तो यह भी ज्यादा तर सेम ही लग रहा है और यहाँ पर ports की बात करें तो आपको यहाँ black module के अंदर headache ports देखने को मिल जाएगा तो यह तो था इसका design और texture के बारे में और इसके feature के बारे में बात करें कि इसके अंदर आपको क्या-क्या चीज़े देखने को मिल सकता है तो यहाँ पर आपको ultra fast SSD इस बार देखने को मिल जाएगा PlayStation 5 में यानि कि इस बार साइल आपको hard drive के जगा SSD यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा जिसके वे से यहाँ पर और भी जादा faster performance देखने को मिल जाएगा hard drive के तुल्ला में तो मेरे हिसाब से अगर आप आने वाले दिनों में कोई gaming console खरीदना चाहते हैं तो आपके लिए PlayStation 5 बहुत ही अच्छा option हो सकता है और उसी के साथ इस बर PS5 में आपको Ray Tracing का भी option देखने को मिल जाएगा जैसे आपको NVIDIA RTX graphics card में देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर PS5 में भी आपको यही feature देखने को मिल जाएगा और साथ में यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे extra feature मिलेगा जैसे 4K Blu-ray का support देखने को मिलेगा 3D audio का support मिलेगा लेकिन जो भी हो दोस्तो इसका जो design है मुझे बहुत ही ज़दा amazing लगा एकदम futuristic design इस बार आपको Sony के तरफ से देखने को मिल जाता है और ना सिर्फ इसका main module इसका controller भी change कर दिया गया है यानि कि इस बार आपको PlayStation 5 में जो controller दिया गया है यह आपको एकदम new design के साथ देखने को मिलेगा मतलब आपको एकदम same वही white texture देखने को मिलेगा और उसी के साथ blue light भी देखने को मिल जाता है इस controller के अंदर यानि कि यहाँ पर जो main module है इसे के साथ यह match कराने के लिए आपको देखने को मिल जाता है और साथ इसाथ controller के hardware को भी change कर दिया गया है यानि कि यहाँ पर आपको adaptive touch response देखने को मिल जाएगा यानि कि आपको यह haptic feedback देखने को मिलेगा जब भी आप game के अंदर किसी को fire करते हैं kill करते हैं तो आपको एक अलग सा effect इसके controller में देखने को मिल जाएगा जिसके वह इसे यहाँ पर game केले में और भी जादा मजा आने वाला है और उसे के साथ इस controller को charge करने के लिए आपको charging station देखने को मिलेगा जहाँ पर आप इस controller को रखने के बाद यह automatically charge करने लगेगा और इस तरह PlayStation 5 के और भी बहुत सरे चीज़े add कर दिये गए हैं जैसे यहाँ पर आपको HD camera देखने को मिलेगा जिससे आप game को live stream कर सकते हैं अच्छी तरीके से और साथ में यहाँ पर आपको Pulse 3D wireless headset देखने को मिलेगा यानि कि इस बार आपको 3D surrounding जो sound है वो और भी बहतरीन तरीके से इस बार आपको इस headset में देखने को मिल जाएगा और साथ में यहाँ पर आपको media remote मिलीगा जिससे आप इस PlayStation को control कर पाए तो देखिए दोस्तो अगर आप इसको किसी भी दूसरे gaming console के साथ compare करते हैं जैसे Xbox तो उसमें आपको उतना भी अलग design नहीं मिलता है एकदम सेम वही box से design मिलेगा और इस तरफ PlayStation 5 में आपको एकदम futuristic design देखने को मिलता है ना सेपेस का main module इसका controller भी आपको अलग देखने को मिलेगा तो मेरे हिसाब से अगर आप एक नया console खरीदना चाहते हैं तो आपके लिए PlayStation 5 अच्छा option हो सकता है तो आपको क्या कहना है आप नीचे मुझे comment करके ज़रूर बताइए और अगर आपको ऐसे वीडियो चाहिए तो आप मेरे चैनल को subscribe करके मुझे support कर सकते हैं तो मिलते अगले वीडियो में, thanks for watching